यार तो दोस्तों मैं खाना अपने लिए लिया है और आप सब जो है मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और ये वीडियो पूरी देखें इस जैसे मेसिज आप सब के लिए कि मैं जो है एज़ेप पहुंच गया हूँ कायरो और आप खाना कहूंगा और ये वीडियो जो है एडिट करके आप सब देखेंगे मुझे फीडबेक जरूर देना इन्शाओला वासरी वीडियो जाएंगी बड़ाप लोगों के सबलाद कुछ भी हो तो कमेंट जरूर करें मैं आप लोगों को जवाब दो करें तैंक्यू सो मच्छ चलें वीडियो एंजॉय करें इसला किलों से घर से निकला हूं वो कहान दाद में से नौगराभी में एरपोर्ट से हूं चेक-इं स्टार्ट नी हो वीज से पच्छी स्मिनिट लगेंगे तो चेक-इं स्टार्ट होगा अंदर जाएंगे तो मैं आप लोगों से बात करना हूँ आइड़ों जैस रेंडम तॉक मुझे एरपोर्ट पहुचना पड़ा से लाग के मुझे लाइक कष्टी की ज़रूत पढ़ गई थी इस तरह के अलाट थे बट मुझे जो है फ्लाइट पकड़नी थी और ज़रूरी था कि मैं टाइम पे पहुँचना तो इसी दुरान जो है मैं मुबाइल यूज कर सका न तो पर एक अरसा जो है मैं पाक्सान में रहा हूं और तैंस साल म्ह पाक sightsा में रहा हूं और इसके बाद ऐसे निकलना और काइरो जाना अपनी इप्राबम च्वरर प्सक्तत के लिए जो मिरे लिए बहुग पुब्छिक था से एंसके और बहुत मुखिल सुखिल उई और इमीक्रेशन वालों ने मुझे मेरे साथ थोड़ा सा वो किया कि थोड़ा रूड हो रहे थे फिरो ने मुझे सवाल किया कि आप ऐजिप्ट क्यों जा रहें तो मैंने का पाकिस्तान के फिरो देखamorph Aww. अब, जो है काईरो के मिसर के पिरोन देखने जा रहा है तो उस पे जो है उसने मुझे वापसी लाइन में बेज दिया था जो के 200 बंदों की लाइन थी फिर दुबारा मुझे लाइन में लगा इन सब स्ट्रेस की वज़े से ना तो मैं मुबाइल यूज़ कर सका ना में कई वीडियो बना सका क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा स्टीफ कर दोब के इन से लुट है तो शोड़ा है वाग दोगज मुझे जग वीडियोरा में मुझे वीडियों कर दो भाद़ लाद़ा है उना है वीडियोरा तो बैंसा धूटल छया बती हा लाद़ाउ है जाटे हैसा एज जजल बज़को यज़को बॉबका बशना हैं असलामुलीकूम दोस्तों अमीद करता हूँ आप सब हैरी से होंगे तो बेसे के लिए हम कराची से जिद्धा पहुंशत हो गए वाइट सो डिफिकल लाइप पॉर्च टाम आप जो है इस पैंडमिक में जो है ट्रैबल करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है क्योंकि लोग कम ह इन्फरमेशन कम मिलती है बहुत बड़ा एरपोर्ट है बहुत बड़ा एरपोर्ट है मैं कितनी देर के बाद मुझे गेट मिला और अभी में डाउट महुंग कि यह मेरा गेट है या नई तो हम जाएंगे जिद्धा टू काईरो काईरो तो मैं वेट कर रहा हूं अभी सब बड़ा मौसम खराब होने की बज़ेसे जो है मुझे गवरार भी कुछ ऐसी हो रही थी कि पाक्सान से निकलना था और फिर ऐसी जगह जा रहे थे जहां लोग शायद बड़ टिफरेंट मुझे लगे शायद मुझे लगा कि सहरा होगा वहां सिरफ पहाड होंगे तो यह करीवन 12-15 किलो का था तो यह सारी चीजी जो है दिमाग में चल ली थी जिसकी वज़ा से जो है इंजाइटी लेवल या स्ट्रेस लेवल उसे कह सकते हैं वो बढ़ता जा रहा था तो इसी दोरान जो है दौाएं पढ़ते वे और अल्दा को याद करते वे जिकर करते वे आ हैं आपका बैक टेक कुलवाते हैं सारी चीजे चेक इन हो रही थी ऑल्दो उनकी फ्लाइट्स उनकी एरप्लेंज एवरीटिंग बहुत बहुत इच्छे थे अब ठोड़ा डिले का शिकार था मैं सुबा जो है वे कंटा डिले भी हुआ फिर उसके बाद जो है हम जो है फा कर दो मैं एक कर दोड़ा है तो कर दो कर दो कर दो है तो इतनी जादा कहानी बताने का मकसर यही था कि जहां पाकिसान से निकलना इमिग्रेशन क्रोस करना और फिर इस तरह की कंट्री में आना कि जहां लोग अंग्रेजी नहीं अरवी बोलते हैं बड़ा मुश्किल हो जाता है बर इस तिल आफ मेड इट और अलहमदल्ला में सु आने की क्युंख आने के से साथवाने के साथ्या कर आने क्या हैं आप सब प्रोगे ठसकरी बोलके ernंसला करें और मारे करें जा कुछ मैंट आक्या क्या सब आने क्या संकर तो मैं याँ पहुंच गया, अलहम्दुल्लाँ खेरियत से और इचिप्त एक्सप्लोर करेंगे आप सब के साथ मिलके, तो आप सब मेरे साथ रहेगा और मुझे सपोर्ट करें इसी तरह जैसे सपोर्ट करते आ रहे हैं, तो मिलते हैं इंशालला अगली वीडियो में, तब त करेंत हैं, झाल Boss time, कोई ऑचिप्त एक्सप्लोर की और टाएं के साथ दिन सेंयित